नमस्कार दोस्तों, welcome back to Amit three mountain YouTube channel. Post office दे रही है दस हजार रुपये जमा करने पर सात लाख रुपए की राशि, वो भी सीधे सीधे आपके खाते में। जी हाँ दोस्तों, आज मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा
post office की इस अनोखी स्कीम के बारे में, जिसमें मात्र दस हज़ार रुपये जमा करके आप पा सकते हैं सात लाख से भी ज़्यादा की राशि। यदि हम बैंकों की तुलना करें post office की सभी सेविंग स्कीम की ब्याज दरों से, तो सबसे ज़्यादा ब्याज आपको post office की सेविंग स्कीम में ही मिलेगी। post office में जमा की गई राशि पूरी तरह से 100% सरकारी गारंटी होती है और पूरी तरह से सेफ होती है। लोगों को जानकारी नहीं होने की वजह से लोग इसका फ़ायदा नहीं उठा पाते हैं। तो चलिए जानते हैं post office RD plan 2024 के बारे में पूरे विस्तार से।
कैसे अप्लाई करना है, इसमें कितने रुपए से आप स्टार्ट कर सकते हैं, नॉमिनी फैसिलिटी से लेकर टीडीएस कटने तक की पूरी जानकारी, एक शहर के post office से दूसरे शहर के post office में ट्रांसफ़र कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, और साथ ही साथ हम बात करेंगे टैक्स बेनिफिट्स के भी बारे में।
post office की RD अकाउंट को आप गांव से लेकर शहरों के post office में भी खुलवा सकते हैं। यह स्कीम आपको भारत के सभी post office में अवेलेबल मिलेगी।
अब बात करते हैं एज लिमिट की। कोई भी 10 वर्ष के बच्चे या बच्चियां अपने नाम से भी इस अकाउंट को open कर सकती हैं। कोई भी गार्जियन एक बच्चे के साथ भी Account open कर सकते हैं। एक व्यक्ति सिंगल अकाउंट पे open कर सकते हैं। दो या तीन व्यक्ति एक साथ मिलकर जॉइंट ए या जॉइंट बी open कर सकते हैं।
अब बात करते हैं deposit लिमिट की। मिनिमम deposit की बात करें तो आप एक सौ रुपये से ही इस स्कीम में शुरू कर सकते हैं और मैक्सिमम लिमिट की बात करें तो इसकी कोई भी लिमिट नहीं है। आप एक हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार, चाहे तो आप बीस हज़ार रुपये की राशि भी आप जमा करना शुरू कर सकते हैं हर महीने।
post office की RD अकाउंट को open करने के लिए कौन-कौन से documents की आवश्यकताएं होती हैं? सबसे पहली और ज़रूरी बात, आपके पास एक post office की सेविंग अकाउंट का होना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि सेविंग अकाउंट से ही अमाउंट डिडक्ट होकर RD के अकाउंट में ऑटो डेबिट हो जाता है। यदि आपके पास सेविंग अकाउंट नहीं है तो PAN card, Aadhaar card, photo और पाँच सौ रुपये की मिनिमम deposit अमाउंट से आप post office की सेविंग अकाउंट को open कर लें। बात करते हैं deposit करने की प्रक्रियाएं क्या होंगी। पहली, यदि आपने एक तारीख से लेकर 15 के बीच RD अकाउंट को open करवाया है तो आपको हर महीने के 15 तारीख तक ही जमा करना होगा। दूसरा, यदि आपने तारीख 16 से लेकर महीने के अंतिम तारीख के बीच खाता खुलवाया है तो आपको 16 से लेकर अंतिम तारीख के बीच ही जमा करना होगा, अन्यथा आपको डिफ़ॉल्ट फाइन देना होगा। सौ रुपये के अकाउंट में आपको एक रुपया डिफ़ॉल्ट फाइन लगेगा। post office की RD अकाउंट में आपको एडवांस deposit करने की भी सुविधा मिलती है और एडवांस deposit करने पर आपको छूट भी दी जाती है। एडवांस deposit कैसे करें, कितनी छूट मिलती है, इसकी वीडियो का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप उस वीडियो को देखकर अच्छी तरह से समझ सकते हैं।
post office की RD अकाउंट में जरूरत पड़ने पर आप दो स्थिति में पैसा निकाल सकते हैं। पहला,
लोन के माध्यम से, दूसरा प्री मैच्योर क्लोजर के माध्यम से। सबसे पहले जानते हैं लोन के माध्यम से। 12 इंस्टॉलमेंट डिपॉजिट के बाद यानी एक साल कंटिन्यू खाता चलने के बाद आप जमा राशि से 50% लोन ले सकते हैं और अपने ज़रूरत को पूरा कर सकते हैं। दूसरा pre mature closure, account open करने की तारीख से तीन साल के बाद आप खाता बंद कर पूरा पैसा निकाल सकते हैं, जिसमें आपको सेविंग इंटरेस्ट मिलेगा। post office RD account की चार मुख्य बातें, नॉमिनी फैसिलिटी अवेलेबल है। पोस्ट ऑफिस की RD अकाउंट को आप एक शहर के पोस्ट ऑफिस से दूसरे शहर के पोस्ट ऑफिस में ट्रांसफ़र भी कर सकते हैं। पोस्ट ऑफिस की RD अकाउंट में कोई भी टीडीएस नहीं काटी जाती मैच्योरिटी अमाउंट पर भी, और पोस्ट ऑफिस की RD अकाउंट में आपको इनकम टैक्स में कोई भी बेनिफिट्स नहीं मिलती है।
तो चलिए दोस्तों, हम जानते हैं 2024 में यदि आप 500, 1000, 2000, 3000, 5000 रुपये जमा करते हैं तो आपको कितनी मैच्योरिटी मिलती है। यदि आप पाँच सौ रुपये जमा करते हैं तो आपका प्रिंसिपल जमा होता है तीस हज़ार रुपये, आपको इंटरेस्ट मिलेगा पाँच हज़ार छः सौ बिरासी रुपये, टोटल से आपको मैच्योरिटी मिलेगी पैंतीस हज़ार छः सौ बिरासी रुपये। यदि आप एक हज़ार रुपये प्रति महीना Account open करवाते हैं तो आपका प्रिंसिपल अमाउंट जमा होता है साठ हज़ार रुपये, आपको इंटरेस्ट मिलेगा पाँच साल के बाद ग्यारह हज़ार तीन सौ पैंसठ रुपये, टोटल से मैच्योरिटी आपको मिलेगी इकहत्तर हज़ार तीन सौ पैंसठ रुपये। दो हज़ार रुपये प्रति महीने जमा करने पर आपका प्रिंसिपल अमाउंट जमा होता है एक लाख बीस हज़ार रुपये, आपको इंटरेस्ट मिलेगा बाईस हज़ार सात सौ इकतीस रुपये, यानी टोटल से आपको एक लाख बयालीस हज़ार सात सौ इकतीस रुपये की राशि मिलेगी। उसी तरह तीन हज़ार रुपये प्रति महीने जमा करने पर आपका प्रिंसिपल अमाउंट जमा होता है एक लाख अस्सी हज़ार रुपये, इंटरेस्ट मिलेगा चौंतीस हज़ार संतानवे रुपये, टोटल से मैच्योरिटी अमाउंट आपको मिलेगी दो लाख चौदह हज़ार संतानवे रुपये। पाँच हज़ार रुपये प्रति महीने जमा करने पर आपका प्रिंसिपल अमाउंट जमा होता है तीन लाख रुपए, इंटरेस्ट मिलेगा छप्पन हज़ार आठ सौ उनतीस रुपये, टोटल से मैच्योरिटी अमाउंट आपको मिलेगी तीन लाख छप्पन हज़ार आठ सौ उनतीस रुपये। दस हज़ार रुपये जमा करने पर आपका प्रिंसिपल अमाउंट जमा होता है छः लाख रुपए, आपको इंटरेस्ट मिलेगा एक लाख तेरह हज़ार छः सौ अंठावन रुपये, आपको मैच्योरिटी अमाउंट मिलेगी सात लाख तेरह हज़ार छः सौ अंठावन रुपये। दोस्तों, इस स्कीम को आप अपने बच्चों के नाम से भी ओपन कर सकते हैं और जो मैच्योरिटी अमाउंट आपको मिलेगी वह आप राशि आप स्टडी में या अन्य कामों में भी उपयोग कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें और दोस्तों में अपने फैमिली मेम्बर में जरूर शेयर करें। Thanks for watching.